अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक खैरियत से बढ़िया होंगे। तो देखिए आज जो है मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक न्यू वीडियो। आज मैं जो है shyam ki chai के साथ कुछ अलग सा ट्राई करने वाली हूँ। तो चलिए आपके साथ मैंने सोचा कि वीडियो बना के शेयर कर दूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है मैंने चूल्हा ऑन कर दिया है। चूल्हे में जो है पैन रख दिया, पैन में दूध डाल दिया और अभी दूध गर्म हो रहा है। बॉयल होने तक का इंतज़ार करेंगे, जबकि जब करेंगे हम चाय की तैयारी। तो यहाँ पे देखिए जी शाम का nasta जो है बहुत इजी भी हो जाए, मज़ेदार भी हो जाए और ख़ास तौर पर आप लोगों को तो मालूम है कि विंटर्स आ रहे हैं तो विंटर्स में जो है shyam ki chai ना हो तो मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पे देखिए अभी जो है मैंने पैन में डाल दिया और तकरीबन इंतज़ार करना है पाँच मिनट का जब तक कि गर्म हो जाए। और यहाँ पे हमने जो है कलरफुल पापड़ ले ली है। अभी जो है मैंने ऑयल में fry करूँगी। बहुत ही मज़ेदार होते ही है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा जिन लोगों ने पहले कभी ट्राई ना किए हो। कभी भी आप मार्केट जाएंगे तो किसी भी परचून की शॉप से आप लोग ये ज़रूर ख़रीदिएगा। इन्हें कलरफुल पापड़ बोलते हैं। बस इन्हें ऑयल में fry करना रहता है और आप लोग मज़े से इन्हें खा सकते हैं। और ख़ास तौर पर आप चाय के साथ इन्हें ट्राई करेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। और देखिए यहाँ पे जो था दूध भी बॉयल हो गया था तो उसमें जो है तकरीबन चार से पाँच मैंने elaichi ऐड कर दिया और अदरक ऐड कर दिया। अदरक ऐड करने के बाद मिक्स करना है, तकरीबन एक से दो मिनट का इंतज़ार करना है। देखें एक से दो मिनट जब हमारे कंप्लीट हो जाए तो फिर हमने क्या करना है, इस पर चाय पत्ती ऐड कर देनी है। चाय पत्ती जो है तकरीबन हमने थ्री टीस्पून ऐड किया और इसे मिक्स कर देना है। मिक्स करते ही फिर हमने जो है क्या करना है कि इसमें शुगर ऐड कर देना है। वैसे शुगर आप जितना खाना पसंद करते हैं आप उस हिसाब से ऐड कर दीजिए। हमें शुगर शुगर जो है हम ज़्यादा नहीं लेते तो इसलिए हमने थोड़ा सा शुगर ऐड की है। देखिए अभी जो था ऑयल गर्म हो गया था, फिर जो है हमने इस पर पापड़ जो है fry कर देने हैं। देखिए मैंने सबसे पहले क्या किया कि सिर्फ दो को डाल दिया था, क्योंकि अगर ना ऑयल सही से गर्म नहीं होता तो फिर ये क्या रहते हैं कि पापड़ सही से fry नहीं होते, इनको काफ़ी टाइम भी लगता है और ये बहुत ज़्यादा ऑयल ऑब्ज़र्व कर लेते, तो इसलिए मैंने पहले दो ही डाल दिए थे जिससे कि मुझे पता चल जाए कि ऑयल गर्म हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन ऑयल जो था परफेक्टली गर्म हो गया था। फिर मैंने क्या किया कि सबको डाल दिया। अभी देखिए मैंने सारे तो डाल दिए थे, बट मुझे बाद में थोड़ा सा लग रहा था कि मैंने सारे नहीं डालने चाहिए थे, क्योंकि फिर वो जो थे इधर उधर गिर रहे थे। इसीलिए हमें जो है जब भी हम ये पापड़ कलरफुल papad fry करें तो थोड़ा थोड़ा करके डालनी चाहिए। अभी मैंने डाले तो मुझे लग रहा था कि मैंने ज़्यादा डाल दिए, पर कोई नहीं, मैंने जो था आराम आराम से इन्हें निकाल दिया था। और हाँ जी, जब लोग जब भी आप लोग जो है इन पापड़ों को fry करें तो बिल्कुल ठंडे, जब ऑयल हल्का सा ठंडा हो जाए फिर ना कीजिएगा, पहले ऑयल गर्म हो जाए ना फिर कीजिएगा। इससे जो है ऑयल बहुत ज़्यादा कम हल्की सी क्वांटिटी में ऑब्ज़र्व करते हैं। बाकी अगर आप लोग जैसे ऑयल थोड़ा सा ठंडा हो गया तब करेंगे ना तो तब बहुत ज़्यादा ऑयल जो है ऑब्ज़र्व कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है कलरफुल पापड़ मैंने fry कर दिए हैं। अभी जो है चाय भी रेडी हो गई। तो अभी मैंने इन्हें क्या करना है कि इन्हें निकाल देना है कप में। बहुत ही मज़ेदार elaichi और अदरक वाली चाय है, आप लोग भी अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ख़ास तौर पर विंटर्स के टाइम में तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप लोगों ने कलरफुल पापड़ कभी ट्राई नहीं की तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप लोग बताइएगा भी कि आप लोगों के कैसे लगे। तो आज की वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।